प्यारे दोस्तों, ratta na maar gk tricks के इस पार्ट में आपका स्वागत है। आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं हिंदी के महत्वपूर्ण 24 mcqs। चलिए शुरू करते हैं। कर्कश का विलोम शब्द है कठोर, विवेकी, मधुर, विनम्र। इसका सही जवाब है मधुर। यहां पर हम आपको बता दें, मधुर कर्कश का विलोम शब्द है, जबकि कठोर कोमल का, विवेकी अविवेकी का तथा विनम्र धृष्ट का विलोम शब्द है। जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो, इंद्रजय, इंदु, इंद्रजीत, जितेंद्रिय। इसका सही जवाब है इंद्रजीत। यहां पर हम आपको बता दें, जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो वह इंद्रजीत कहलाता है, जबकि इंद्रियों पर विजय प्राप्त करने वाला जितेंद्रिय कहलाता है। उच्च कुल में पैदा व्यक्ति, धनी, स्वर्ण, श्रेष्ठ, कुलीन। इसका सही जवाब है कुलीन। कामायनी महाकाव्य के रचयिता हैं मुंशी प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, कबीरदास, महादेवी वर्मा। इसका सही जवाब है जयशंकर प्रसाद। ईश्वर तुम्हें दीर्घायु दे, अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद बताइए। प्रश्नवाचक वाक्य, विस्मयवाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, निषेधवाचक वाक्य। इसका सही जवाब है इच्छावाचक वाक्य। यहां पर हम आपको बता दें, जिस वाक्य से इच्छा, स्तुति या आशीर्वाद का बोध होता है उसे इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। श्री गणेश का विलोम शब्द है श्री राधा, इतिश्री, विनाश, इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है इतिश्री। फूल का पर्यायवाची नहीं है सुमन, कुसुम, तनुजा, पुष्प। इसका सही जवाब है तनुजा। यहां पर हम आपको बता दें, सुमन, पुष्प, कुसुम फूल के पर्यायवाची शब्द हैं, जबकि तनुजा बेटी या पुत्री का पर्यायवाची शब्द है। किस रस को रसराज कहा जाता है? वीर रस, हास्य रस, श्रृंगार रस, शांति रस। इसका सही जवाब है श्रृंगार रस।
मन रे तन कागद का पुतला, लागे बूंद विनसी जाए छिन में, गरब करे क्या इतना। इन पंक्तियों में कौन सा रस है? भक्ति रस, श्रृंगार रस, करुण रस, शांत रस। इसका सही जवाब है शांत रस। यहां पर हम आपको बता दें, जिन विषयों या उद्दीपनों से परमात्मा के वास्तविक रूप का ज्ञान होता है और अन्य विषयों से वैराग्य हो जाता है, उसे शांत रस कहते हैं। जिस छंद में चार चरण और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं वह कहलाता है दोहा, सोरठा, रोला, चौपाई। इसका सही जवाब है चौपाई। यहां पर हम आपको बता दें, चौपाई एक सममात्रिक छंद है। इसमें चार चरण तथा प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। चरण के अंत में गुरु के बाद लघु वर्ण आना वर्जित है। कल्प वृक्ष का पर्यायवाची है पारिजात, कल्पतरु, देववृक्ष, ये सभी। इसका सही जवाब है ये सभी। यहां पर हम आपको बता दें, पारिजात, कल्पतरु, देववृक्ष, देवद्रम, मंदार, हरिचंदन आदि कल्प वृक्ष के पर्यायवाची शब्द हैं। हिंदी की आदि जननी है पाली, संस्कृत, अपभ्रंश, प्राकृत। इसका सही जवाब है संस्कृत। यहां पर हम आपको बता दें, वैदिक संस्कृत से हिंदी भाषा का विकास हुआ है। संस्कृत भाषा के तत्व भारत के सभी भाषाओं में समान रूप से मिलते हैं। जिस रूप में आज हिंदी भाषा बोली व समझी जाती है वह खड़ी बोली का साहित्यिक रूप है, जिसका विकास मुख्यतः 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में हुआ। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 14 अक्टूबर, 14 सितंबर, 11 जून, 15 फरवरी। इसका सही जवाब है 14 सितंबर। दिन रात अध्ययन करके भी वह प्रथम स्थान न प्राप्त कर सका। नीचे दिए गए विकल्पों में से इस वाक्य में रेखांकित शब्द की वर्तनी शुद्ध कीजिए। अध्ययन, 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 अध्ययन। इसका सही जवाब है अध्ययन। अविकारी शब्द क्या होता है? संज्ञा, सर्वनाम, अव्यय, विशेषण। इसका सही जवाब है अव्यय। यहां पर हम आपको बता दें, जिन शब्दों के रूपों में लिंग, वचन और कारक के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होता उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। जैसे आगे, पीछे, ऊपर, नीचे, यहां, वहां आदि। अविकारी शब्द को अव्यय भी कहा जाता है।
हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या है बत्तीस, चौंतीस, तैंतीस, बावन। इसका सही जवाब है तैंतीस। पाहन शब्द का पर्यायवाची है मेहमान, पैर, पत्थर, पर्वत। इसका सही जवाब है पत्थर। किस समास में पहला पद संख्यावाचक होता है? अव्ययीभाव, द्विगु, बहुव्रीहि, कर्मधारय। इसका सही जवाब है द्विगु। यहां पर हम आपको बता दें, जिस समास का प्रथम पद संख्यावाचक और अंतिम पद संज्ञावाचक होता है उसे द्विगु समास कहते हैं। राजपुत्र में कौन सा समास है? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, बहुव्रीहि, कर्मधारय। इसका सही जवाब है तत्पुरुष। यहां पर हम आपको बता दें, जिस समास में अंतिम पद प्रधान होता है उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। निम्नलिखित प्रत्येक चार विकल्पों में से बेमेल शब्द को चिन्हित कीजिए। समस्या, खेद, कठिनाई, जटिलता। इसका सही जवाब है खेद। यहां पर हम आपको बता दें, समस्या, कठिनाई और जटिलता किसी काम की परेशानी को दर्शाता है, जबकि खेद इनसे भिन्न है। जिस समास में पूर्व मतलब पहला पद प्रधान हो उसे कौन सा समास कहते हैं? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, बहुव्रीहि, कर्मधारय। इसका सही जवाब है अव्ययीभाव। यहां पर हम आपको बता दें, अव्ययीभाव समास का प्रथम पद प्रधान और अव्यय होता है। प्राय इन शब्दों का प्रयोग क्रिया विशेषण की भांति होता है। दिए गए विकल्पों में निर्गुण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि कौन है? सूरदास, कबीरदास, तुलसीदास, केशव। इसका सही जवाब है कबीरदास। यहां पर हम आपको बता दें कि कबीरदास निर्गुण भक्ति धारक के ऐसे कवि थे जिन्होंने संत होने के बाद भी पूर्णतः गृहस्थ जीवन निर्वाह किया। इन्होंने जाति प्रथा, धार्मिक कर्मकांड, बाह्य आडंबर, मूर्ति पूजा, जप तप आदि का घोर विरोध किया। भारतीय संविधान में किस भाषा को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया है? अंग्रेजी, उर्दू, हिंदी, तमिल। इसका सही जवाब है हिंदी।
निम्नलिखित प्रत्येक चार विकल्पों में से बेमेल शब्द को चिन्हित कीजिए। घर, प्रियजन, परिवार, बच्चे। इसका सही जवाब है घर। यहां पर हम आपको बता दें, परिवार, प्रियजन तथा बच्चे रिश्तों को दर्शाता है, जबकि घर इनसे भिन्न है। इन प्रश्नों को तैयार करने में काफी सावधानी बरती गई है, फिर भी यदि कोई गलती रह जाती है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा जरूर। अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आया है तो हमें कमेंट, लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप चाहते हैं हमारी आने वाली नई वीडियो सबसे पहले देखना तो बेल आइकन को प्रेस करना भूलिएगा नहीं। धन्यवाद।